स्मार्टफोन में Play Store में जाते हो किसी भी एप्लीकेशन को Download करने के लिए, लेकिन आपका Play Store क्या बोलता है, आपका मोबाइल का जो स्टोरेज है वो फुल बता रहे, लेकिन आपका फ़ोन का स्टोरेज फुल नहीं रहता है। आपके फ़ोन में उतना गाना भी नहीं है, आपके फ़ोन उतना सॉन्ग भी नहीं, ज़्यादा कुछ है भी नहीं आपके फ़ोन में, लेकिन आप जब भी Play Store से किसी भी मनपसंद एप्लीकेशन को जाते हो Download करने के लिए, लेकिन वहाँ पे फुल बताता है, आपके फ़ोन में एप्लीकेशन Download नहीं होता है। लेकिन आज मैं Play Store का ऐसा बेहतरीन दो सेटिंग बताने वाला हूँ। अगर आप एक हज़ार भी एप्लीकेशन Download कर लेते हो Play Store में जाने के बाद, तो आपका Play Store कभी भी स्टोरेज फुल नहीं बताएगा। लेकिन ये दोनों सेटिंग को आपको सही तरीके से करना होगा। अगर एक सेटिंग आप अप्लाई कर लेते हो अपने फ़ोन में, एक सेटिंग को छोड़ देते हो, तो उससे आपका बात बनने वाला नहीं है। केवल केवल ये दोनों सेटिंग Play Store का इंपॉर्टेंट दोनों सेटिंग आपके फ़ोन में करना ही होगा। उसके बाद अगर ये दोनों सेटिंग आप अपने फ़ोन में कर लेते हो, उसके बाद अगर आप अपने फ़ोन में एक हज़ार भी एप्लीकेशन Download कर लेते हो, फिर भी आपका स्मार्टफोन स्टोरेज फुल का नोटिफिकेशन आपके फ़ोन में नहीं आने वाला है। तो पूरा प्रोसेस जानने के लिए हमारे साथ वीडियो में एंड तक बने रहिए। अगर वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक कर देना। इस चैनल पर पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को ऑल पे सेट कर देना। जब भी मैं मोबाइल से रिलेटिव और यूट्यूब से रिलेटिव वीडियो बनाऊँ, सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन देखने को मिल सकता है। तो हमारे साथ वीडियो में आप लोग ऐसे एंड तक बने रहे।
अगर आप लोग भी Play Store में कोई भी एप्लीकेशन को जाते हो, मनपसंद एप्लीकेशन को Download करने के लिए, तो जैसे आप किसी भी एप्लीकेशन को Download पे यहाँ पे लगाते हो, किसी भी एप्लीकेशन को आप यहाँ से Download करने के लिए जाते हो, लेकिन जैसे Download पे लगाते हो इस एप्लीकेशन को, लेकिन आपका फ़ोन क्या बताता है, आपका स्टोरेज फुल है, आपका एप्लीकेशन Download नहीं होता आपके फ़ोन में, लेकिन आपका मेमोरी पूरा खाली रहता है, आपके फ़ोन में ज़्यादा कुछ रहता भी नहीं, फिर भी आपका फ़ोन स्टोरेज फुल बताता है। तो इसके लिए आपको दो, केवल दो सेटिंग करना पड़ेगा। आपका फ़ोन का पूरा स्टोरेज खाली हो जाने वाला है और कितना भी आप स्टोरेज फुल का प्रॉब्लम है, कितना भी एप्लीकेशन आप अपने फ़ोन में Download कर सकते हो Play Store से। तो इसके लिए सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा, ऊपर देखिए Play Store में आपका जीमेल आईडी का लोगो दिखाई देगा। यहाँ पे इस लोगो पे आपको क्लिक कर देना है। लोगो पे जैसे क्लिक करोगे कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो नीचे की तरफ आप देखोगे सेटिंग का ऑप्शन आ रहा है, सेटिंग का ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद सेटिंग का ऑप्शन पे से क्लिक करने के बाद जर्नल के बाद अगर नीचे में देखोगे ये वाले ऑप्शन पे आपको एक बार क्लिक करना है। उसके बाद देखिए यहाँ पे आपको एक बार क्लिक करना है, इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा आपके पास। तो यहाँ पे क्या बता रहा है, ऑटोमेटिक अपडेट पे अभी हमारा फ़ोन सेट है, क्लिक हुआ है, सेट है। इससे होता क्या, कोई भी एप्लीकेशन आपके फ़ोन में रहता है उसका नया जो वर्जन आता है, नया अपडेट, यानी ऑटोमेटिक वो एप्लीकेशन अपडेट होते रहते हैं। अपडेट होने के कारण आपका स्टोरेज फुल बताने लगता है।
तो इसको क्या करना है, ऊपर जो टिक लगा हुआ है इसको नीचे पे डायल कर देना है। नीचे पे डालने से होगा क्या, जब आप किसी भी एप्लीकेशन को आप फ़ोन में रखते हो, उस एप्लीकेशन का इस्तेमाल करते हो, उस एप्लीकेशन को जब भी आप अपडेट करोगे तो खुद से आप Play Store में जाने के बाद अपडेट कर सकते हो। खुद से आप जिसको मर्जी होगा उसको अपडेट करोगे, जिसको नहीं मर्जी होगा उसको आप अपडेट नहीं करोगे। तो यहाँ पे क्या होता है, अगर ऊपर वाले पे सेट रहता है तो ऑटोमेटिक अपडेट होते रहता है। तो यहाँ पे आप अपने मर्जी से अपडेट कर सकते हैं। तो ये होगी हमारा पहला सेटिंग। चलो चलते हैं हम दूसरे सेटिंग की तरफ। दूसरा सेटिंग और इम्पोर्टेड सेटिंग क्या है। दूसरा सेटिंग के लिए सबसे पहले आपको सेटिंग का ऑप्शन में आना होगा। देखिए हम आ चुके हैं अपने सेटिंग में। सेटिंग में आने के बाद यहाँ पे जैसे आप देखोगे तो यहाँ पे अगर नीचे की तरफ आप जाते हो तो यहाँ पे एक देखिए मैनेज सेटिंग का ऑप्शन दिखाई देगा आपको। हर फ़ोन में सेटिंग रहता है, आप भी अपने फ़ोन में ढूंढ लेना। मैं वीवो वाले फ़ोन में बता रहा हूँ। तो यहाँ पे हर फ़ोन में रहते हैं वाले मैनेज सेटिंग पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद देखिए ऐप मैनेजमेंट पे आपको क्लिक कर देना, ऐप मैनेजर पे क्लिक करने के बाद जितना भी एप्लीकेशन आपके फ़ोन में रहता है, जो आप Download करके रखे हो या आपके फ़ोन के साथ जो एप्लीकेशन आया है, हर एप्लीकेशन यहाँ पे आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे आपको नीचे की तरफ ढूंढ लेना है। यहाँ पे देखिए, चलो हम ढूंढते वो एप्लीकेशन को जिस एप्लीकेशन में हमें वो सेटिंग करना है, तो उस एप्लीकेशन को यहाँ से आपको ढूंढ लेना है। ठीक है, यहाँ से चलो हम ढूंढ लेते हैं। तो देखिए यहाँ पे आ चुका है हमारा गूगल Play Store. तो गूगल Play Store पे आपको क्लिक करना है। गूगल Play Store पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। इंटरफेस आने के बाद देखिए यहाँ पे देखिए 140 एम बी आपको इस पर क्लिक कर देना है। किस क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपका फ़ोन का स्टोरेज फुल बताता होगा। देखिए thirty three nine four billion storage आपका फ़ोन का फुल है। तो यहाँ से आपको फर्स्ट वाले ऊपर में यहाँ पे अगर इस सब पे क्लिक करने का कोई मतलब नहीं है। ऊपर आप देखिए क्लियर डाटा पे आपको क्लिक करना है और यहाँ से कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। तो ऊपर देखिए जितना भी आपका फ़ोन का क्लियर डाटा हो चुका है। तो अब आप किसी भी एप्लीकेशन को Play Store से जाके आप Download करते हो तो देखिए Play Store का जितना भी एक्टिविटी था, जितना भी चीज़ था, पूरा चीज़ डिलीट हो चुका है, यानी क्लियर डाटा हो चुका है। तो यहाँ पे देखिए कितना खाली हो चुका है। देखिए नब्बे पॉइंट तीस एम बी बचा हुआ है। पहले कितना था, अभी कितना सारा स्टोरेज खाली हो गया हमारे Play Store का। तो चलो हम चलते हैं अभी Play Store में। Play Store में आने के बाद देखिए अभी इस तरीके से अगर स्टोरेज खाली करोगे तो कुछ 10-5 सेकंड का टाइम लेता है आपको Play Store में। तो Play Store में कुछ पूरा नया के तरह Play Store हो जाएगा आपका। देखिए इस तरीके से आपका Play Store हो गया। अभी देखिए यहाँ से आपका नया Play Store हो गया इस तरीके से।
तो आप जिस जीमेल आईडी से लॉगिन करके रखना चाहते हो Play Store को उस जीमेल आईडी से आप लॉगिन कर सकते हो। कितना भी एप्लीकेशन Download कर लेते हो, इस दो सेटिंग करने के बाद आपका फ़ोन का स्टोरेज कभी भी फुल नहीं बताने वाले। तो उम्मीद है आप लोग को एक छोटी सी वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना। इस चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के निशान को ऑल पे सेट कर देना। जब भी मैं मोबाइल से रिलेटेड वीडियो बनाऊँ सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको देखने को मिल सकते हैं। तो पूरा वीडियो देखने के लिए thank you भाई लोग।